तो एक मसीन ले आओ जो टमाटर को छाट सके और तुम्हें इतनी चल्दबाजी क्यों है इस टमाटर को मंडी में पहुचाने के लिए मोदी जी टमाटर को इसलिए मंडी में जल्दी से जल्दी पहुचाना है कि इसमें टमाटर का भाव बहुत तेजी से बढ़ रहा है और ये समय टमाटर जल्दी से जल्दी मुझे राच्चे भाव में बेज देने हैं नहीं तो रेट अगर जो सस्ता हो गया ना तो मेरा बहुत बड़ा नुकसान होगा और फिर तुम लोगों के दिहारी भी तो देनी होती है वो कहां से निकलेगा लालू जी इसका मतलब टमाटर का रेट अगर जो सस्ता होता तो तुम मुझे दिहारी ना देते तुम तो मुझे ब्योकूब बना के यहां काम पे बिठाए हुए हो तुम जैसे बात कर रहे हो कि रेट बढ़ा हुआ इसलिए तनका मिल जाएगा अरे राहुल मेरे कहने का मतलब यह है कि मैं तनका तो तमें तब भी देता लेकिन इस समय टमाटर का रेट बहुत हाई हुआ है तो मुझे भी प्रोफिट अच्छी खासी हो जाएगी और तुमको तनका भी टाइम से मिल जाएगा कोईसी चीज की दिक्कत नहीं होगी इसलिए मैं कहना हूँ जल्दी जल्दी इसको करो और मंडे में पहुंचाओ टमाटर को क्या बात कर रहे हो लालू जी टमाटर करें धाईस रुपे किलो होगे हरी यार यह तो बहुत जादा रेट बढ़ गया है लालू जी तुम ऐसा करो मुझे दिहारी ना दे के टमाटर दे दिया करो मैं तारे टमाटर निकठा करूगा हो सकता और रेट बर जाए तो मैं भी दिहारी लेना है तो मेरे पास काम करो पर टमाटर तो बिल्कुल नहीं दूगा लालू जी तुम्हें टमाटर देने में क्या दिक्कत हो रही है केजरी वाल को अरे भाई जितने उनकी दिहारी बनते हैं उतने पैसे का इनको टमाटर दे दो चाहे तुम टमाटर दो चाहे द यारी बात तो एक ही पड़ेगी राहुल तो मेरी बात को समझ नहीं रहे हो अगर जो मैं आज 200 रुपे किलो के हिसाब से केजरी वाल को टमाटर दे दिया और कल को टमाटर 300 रुपे किलो हो गया फिर तो केजरी वाल को एक किलो पे 50 रुपे का फायदा हो जाएगा फिर केजर आरे पास वो दिन रात काम करता रहे और दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सस्क्राइब करना ना भूले धन्यबाद